मश्रूम का छत्ता जब 5-7 cm का हो जाए तो परिपक्व समझना चाहिए इसे आप घुमा कर तोड़ लिए तने के निचले भाग को जिसमें मिट्टी लगी होती है फटा दिया जाता है और मश्रूम को पॉलिथीन या पीपी बैक जिसमें छेद हो उसमें पैक कर दिया जाता है यानि एक किलोग्राम सुखे भूसे पुवाल से एक किलोग्राम ताजा मिलकी मश्रूम प्राप्त होगी अच्छी पैदावार होने पर मिलकी मश्रूम उत्पादन करने के लिए 20-25 रुपे प्रतिक किलोग्राम उत्पादन खर्चाता है इवं विक्री आपके इलाके के अनुसार 200-400 रुपे प्रतिक किलोग्राम तक हो सकती है इन तक्नीक को अपना कर आप गर्मी के मौसम में भी मिलकी मश्रूम का अच्छा खासा उत्पादन कर सकते हैं और इसे आप एक बेहतर आयका जरिया बना सकते हैं